पेटम का करते हैं इस्तिमाल तो जान दीजिए ये बातें होगा जबरदस्थ फायदा इन दिनों हम लोग शॉपिंग, रिचार्ज, बिजली बिल पेमेंट यहां तक की छोटी छोटी चीजों की खरीदारी के लिए पेटी एम का इस्तिमाल कर रहे हैं लेकिन हम मेंसे कई लोग Paytm के कुछ बातों को नहीं जानते हैं तो आज हम आपको इसकी ऐसी ही चार इंट्रेस्टिंग बातें बताने डा रहे हैं Paytm Payments Bank Paytm का Payments Bank बिना कोई Opening Charge खाता खुलने में एक भी टार्ज नहीं लगता और जीरो बैलेंस की सहूलियत के साथ सेविंग अकाउंट खोलने की सुविधा देता है खात अधारक अपने खाते में एक लाक रुपे तक जमा कर सकता है और रूपे डेबिट कार्ड और रियल टाइम अपडेटेड पास्बुक की सुविधा का लाब उठा सकता है बिना इंटरनाट के भेज सकते हैं पैसे पेटी एम के जर्ये आप बिना इंटरनाट के भी पेमेंट कर सकेंगे कमपनी ने हाल ही में इसके लिए पेटम टाइब कार्ड की शुरुआत करने की घोशना की है इससे ओपलाइन भी पेमेंट किया जा सकेगा टैप कार्ड एक सेकेन में पेटी एम द्वारा जारी एनाइप सी प्योए स्टर्मिनट में पूरी तरह है अपलाइन, सुरक्षित और सहज डिजिटल भुगतानों में सक्षम तक्नीक है पेमेंट करने के लिए आप टैप कार्ड पर QR कोड स्कैन करके और किसी भी एड वैल्यू मशीन, AVM में इसे वैरिफाई करके अपने पेटी एम खाते से पैसे जोड सकते हैं बोल कर भेज सकते हैं पैसे जो लोग अपल के यूजर है यानी जिनके पास आइफोन है उन्हें सिरी से काफी प्यार होता है सिरी आर्टेफिशल इंटेलीजिन्स पर आधारित परसनल असिस्टेंट है सिरी यूजर्स के लिए मेसेज भेजने, फोन कॉल करने, इमेल्स पढ़ने, म्यूजिक प्ले करने समेट धीर सारे काम करती है अब पेटम ने आयस यूजर्स आइफोन इस्तिमाल करने वाले यूजर्स ने बड़ा अपडेट किया है इस नए अपेड़ाट में पेटम ने अपने यूजर्स के लिए हेस सेरी सपोर्ट को एनेबल किया है इसका मतलब है कि यूजर्स हेस सेरी कमान का इस्तिमाल करते हुए सीधे अपने जानने वाले लोगों को पैसे भेज सकते हैं इस प्रक्रिया से एप ओपन करने की प्रक्रिया से यूजर्स बज जाते हैं साथ ही यूजर्स को किसी को पैसे भीजने के लिए कॉन्टाक्ट सर्च करने से लेकर दूसरे डिटेल्स नहीं डालने होते हैं पासकते हैं जबरदस्ट केशबाक अगर आप पैटिएम का यूजर्स करते हैं और केशबाक नहीं लेते हैं के हिसाब से गोल्ड खरीद सकते हैं यानि आप कितने भी पैसों खरीद सकते हैं आप पबलिक हॉलीडे सारवजनिक चुटिया में भी सोने की खरीदारी और इसे बेचने का काम आँफ Chinese कर सकते हैं आप अपने फोन से ही यह सारे काम कर सकते हैं गलती से किसी और वलेट में कर सकते हैं इसके लिए आपको पेटी एम एप का इस्तिमाल करना होगा आपको प्रोफाइल सेक्षन में जाकर हेल्प अंड सपोर्ट विकल्प पर क्लिक करना होगा और प्राइवेसी अंड सेक्योरिटी का विकल्प चुनना होगा इसके बाद अनोथराइज्ड और फ्रम पेट मॉलिट के विकल्प में जाकर मामले की पूरी जानकारी दें ऐसा करने के बाद पेटी एम आप से संपर्क कर मामले की च्छान बीन करेगा और फिर आगे की कारेवाही करेगा